Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bengal Warriors versus U Mumba pro kabaddi league match जो खेला जाएगा हैदराबाद में। क्या हो सकती है स्टार्टिंग सेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की team, multiple grand league create करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाना। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए क्योंकि जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझते हैं points table. So points table में बंगाल जो है वो छठे नंबर पर है यहाँ पर, और वहीं जो है u Mumba वो है नौवें नंबर पर। सो दोनों टीम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट मैच है क्योंकि अगर दोनों टीम्स के पॉइंट्स भी देखें तो यहाँ पर बंगाल के 48 हैं और u Mumba के 44 हैं, तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो u Mumba के लिए ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और कहीं ना कहीं बंगाल अगर जीतती है तो वो ऊपर भी जो है पोजीशन पर जा सकती है। और अब क्योंकि जितने भी मैचेस बचे हैं टीम्स के लिए सब इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि प्लेऑफ जो है वो काफी नजदीक आ रहा है। बात करते हैं यहाँ पर bengal warriors की। तो सबसे मेन डिफेंडर जो टीम के हैं वो है गिरीश मारुति। लगातार इनके पॉइंट्स रहते हैं, एक सौ बावन लास्ट मैच में देखे आ रहे हैं, अस्सी उससे पहले एक मैच बेकार, लेकिन फिर आप देखो अच्छे परफॉर्मेंस। यहाँ पर दो मैच बेकार लेकिन फिर बड़ा स्कोर इनका ना, क्योंकि ये सीन है एडवांस टैकल बहुत करते हैं तो ये टैकल के पॉइंट्स बहुत देते हैं, आउट भी होते हैं लेकिन पॉइंट्स देते रहते हैं, मारते चले जाते हैं, मतलब एक तरीके से आप ये समझ लीजिए। तो एडवांस टैकल करते रहते हैं और वहां पॉइंट्स लाते रहते हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो, एक अच्छी चॉइस बन जाते हैं। बात करते हैं शिवम शिंदे की जो राइट कॉर्नर खेलते हैं। लास्ट मैच में चालीस, उससे पहले जीरो, फिर अस्सी, चालीस, साठ, तैंतीस, चौंतीस। तो अगर आप देखें एवरेज परफॉर्मेंस इनकी रहती है और चालीस पैंतालीस पॉइंट जो है वो एवरेज जो है आप इनका मान के चल लो, इतने पॉइंट्स यूजुअली दे देते हैं। वैभव गर्जे हैं जिनके जो बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, पिछले पांच छह मैच में कुछ पॉइंट्स नहीं आए हैं, बीस, तेईस, बीस, दो, उनतालीस, चौदह। स्टार्टिंग बहुत शानदार थी लेकिन अगर आप देखें पिछले छह मैच में है लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की बन जाते हैं। बालाजी डी हैं, ऑलराउंडर हैं, इन्हें भी सारे मैचेस खिलाए गए हैं लेकिन परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं आई है। लेकिन पिछले फिर भी कुछ मैच से जो है चार मैच में से दो बार जो है अच्छे परफॉर्मेंस आई है। लास्ट मैच में अस्सी पॉइंट्स देकर आ रहे हैं, उससे पहले एक बार इकसठ दिए, यहाँ पर बयासी, चौवन, एक बार सतहत्तर, एक बार उनहत्तर। तो मतलब दो तीन मैच में एक बार चल जाते हैं जिसमें साठ सत्तर पॉइंट दे देते हैं, अदरवाइज तीस चालीस का इनका एवरेज रहता है। ऑलराउंडर सेक्शन में ट्राई किए जा सकते हैं। यहाँ पर ऑलराउंडर में एक और जो ऑप्शन है वो है यहाँ पर लास्ट मैच खेले थे मनोज गौड़ा, उससे पहले जो है दीपक हुड्डा रेगुलर खेल रहे थे बट लास्ट मैच में दीपक हुड्डा को नहीं खिलाया गया। तो दीपक हुड्डा खेलते हैं, सो बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है बट बड़ा नाम है तो ट्राई कर सकते हो। मनोज गौड़ा एक अच्छा खिलाड़ी है, लास्ट मैच खेला उसमें भी बासठ पॉइंट देकर गए। ये मनोज गौड़ा ना अभी तक सब्सटीट्यूट खेल रहे थे, अब सब्सटीट्यूट में जब भी आते हैं ये कुछ ना कुछ पॉइंट्स देकर जाते हैं, जिसकी वजह से इन्हें स्टार्टिंग सेवन में भी शामिल किया गया और लास्ट मैच में आते ही बासठ पॉइंट देकर गए, जो कि एक अच्छा स्कोर होता है। सो आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में।
रेडिंग की बात करें तो श्रीकांत यादव अच्छा सपोर्टिंग रोल अदा कर रहे हैं और एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकते हैं। तिरासी, छब्बीस, अस्सी, चौंतीस, बयासी, सो अच्छे पॉइंट्स इनके आ रहे हैं, लगातार ठीक ठाक आ रहे हैं और इनका सिलेक्शन काफी कम है क्योंकि रेडर में आप तीन ही रेडर ले सकते हो और जो, जो जादव को जो है ज्यादा लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं, सो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग के लिए भी काफी अच्छी चॉइस बन जाते हैं। मनिंदर सिंह टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। देखो स्मॉल लीग में best choice captain vice captain की जो है वो मनिंदर सिंह रहेंगे। लास्ट मैच में एक सौ बत्तीस, यहां पर इक्यासी, एक सौ चौदह, सत्तानवे, चौरानवे, एक सौ बयालीस, एक सौ तीस, एक सौ बयालीस, तो भाई लगातार पॉइंट्स हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस इस मैच में जो है वो मनिंदर सिंह बन जाते हैं स्मॉल लीग में। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो मनिंदर सिंह और गिरीश हरनैक ये दोनों टीम के लिए मेन खिलाड़ी हैं। श्रीकांत यादव भी एक अच्छी पिक बन जाते हैं। आज का जो दूसरा मैच भी होने वाला है यहाँ पर यूपी और पटना का मैच, उसमें जो साढ़े नौ बजे मैच है उसमें बीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे होने वाला है। कहां पर होगा? होगा Vision11 पे, क्योंकि डेली यहां पर होते हैं फ्री गिव अवे और लोएस्ट एंट्री फीस भी है। सो अगर आपके पास Vision11 ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। FORTUNE REFER CODE यूज कर लेना, FORTUNE, उसके थ्रू बोनस बेनिफिट भी आपको मिल जाएंगे। U Mumba की बात करें तो हरिंदर कुमार है, लगातार टीम के लिए खेल रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं रहे हैं। कुछ मैचेस अच्छे आए हैं, जैसे यहाँ पर एक बयासी, सत्तावन, चौवन, छप्पन, यहाँ पर एक बार उनासी, पचपन, लेकिन अगर आप देखें लास्ट के तीन मैच से फ्लॉप चल रहे हैं। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की हो सकते हैं। मोहित खलेर हैं जो लास्ट मैच खेले थे, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं, अच्छा खेल कर गए थे, छियासठ पॉइंट दिए थे। उससे पहले बाईस, छियालीस, यहाँ पर बासठ, उनचास, चालीस, तो ठीक ठाक इनकी परफॉर्मेंस रही है। ट्राइबल ऑप्शन रहेंगे बट फिर भी थोड़े से रिस्की बन जाते हैं। सबसे टीम जो इस इंपॉर्टेंट खिलाड़ी इस टीम में है डिफेंस में वो है रिंकू एचसी। रिंकू एचसी लगातार पॉइंट दे रहे हैं। अगर आप मुंबई की तरफ से डिफेंस में कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो रिंकू को ट्राई कर सकते हो। शिवांश ठाकुर है जो राइट कवर पर लास्ट मैच खेले थे, इनकी जगह टीम चाहे तो चेंज कर सकती है। ज्यादा कुछ खास किया नहीं है, लेकिन क्रेडिट सेवर का काम कर जाएंगे क्योंकि ग्यारह क्रेडिट में अवेलेबल है, तो उस हिसाब से लेना चाहते हो तो ले सकते हो। अगर क्रेडिट की प्रॉब्लम नहीं आ रही है तो फिर आप जो है इनसे बेटर दूसरे डिफेंडर को ट्राई कर सकते हो। जय भगवान है, अच्छे ऑलराउंडर हैं, सीजन का स्टार्ट काफी अच्छा हुआ था, लेकिन पिछले कुछ मैच में आशीष और गुमान सिंह काफी अच्छा कर रहे हैं, सो रेड कम मिल रही है जय भगवान को, सो उतना इफेक्टिव नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। आ, दो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी यहां से जो है वो है आशीष और गुमान सिंह। गुमान सिंह टीम के मेन रेडर हैं। लास्ट मैच में देखो फ्लॉप हो गए, सोलह, उससे पहले बासठ, फिर एक बार फ्लॉप, लेकिन उससे पहले यहां पर एक सौ चौदह, एक सौ अट्ठारह, फिर सोलह लगता है। सोलह पे इनकी गाड़ी कई बार अटक जाती है, तीन बार हो गया सोलह सोलह सोलह, यहाँ पर अस्सी, इक्यासी, छिहत्तर, चवालीस, एक सौ बाईस। सो अच्छा कर रहे हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो। आशीष की बात करें, लगातार कंसिस्टेंटली पॉइंट्स दे रहे हैं अब आशीष, ठीक है, क्योंकि अब आशीष जो है ना टैकल भी करने लग गए, रेड के साथ टैकल पॉइंट्स भी ला रहे हैं, तो एक अच्छी पिक बन जाती है। स्मॉल लीग में भी आप ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में भी, और ग्रैंड लीग में थोड़ा रिस्क ट्राई करना चाहते हो तो कैप्टन कर सकते हो ग्रैंड लीग में आशीष को। इस टीम से तीन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, रिंकू, आशीष और गुमान सिंह। इनको ट्राई करना कि आप इनको अपनी टीम में रख पाओ।
Small league captain vice captain की बात करें तो मनिंदर सिंह, गिरीश अर्नैक और गुमान सिंह आप इनमें से कर सकते हो। ग्रैंड लीग में आप जो है गुमान सिंह, रिंकू और यहाँ पर आशीष के साथ जा सकते हो। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और मल्टीपल ग्रैंड लीग की टीम्स। सो डिफेंस में काफी अच्छे ऑप्शंस यहाँ पर है, गिरीश मारुति और रिंकू, इन दोनों को मैं अपनी टीम में जरूर रखना चाहूंगा। यहाँ पर शुभम शिंदे है जिनको ट्राई कर सकते हो, मोहित खलेर भी ठीक ऑप्शन है, शिवांश ठाकुर है जो आपका क्रेडिट सेव कर जाते हैं, गर्जे हैं, हरिंदर कुमार है, इनको आप रोटेट कर सकते हो। अगर यहाँ से सुरेंद्र नाडा या फिर आ, किरण लक्ष्मण खेलते हुए नजर आए तो आप इनको जरूर ट्राई कर सकते हैं। मैंने अभी के लिए यहाँ पर गिरीश मारुति और रिंकू को लिया है। अभी के लिए रेडिंग सेक्शन में पहले चलते हैं। सो मनिंदर को लिया है मैंने, आशीष को लिया है, गुमान को लिया है। अब जो है जादव भी इक्वली गुड है, जादव के भी काफी अच्छा कर रहे हैं। आप चाहें तो आशीष या गुमान में से इनको एक को ड्रॉप करके आप यहां पर जादव को भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने आशीष को और गुमान सिंह को लिया है। अब हमारे पास क्रेडिट का इशू आ जाएगा। अब देखो यहां पर बालाजी डी है और यहां पर जय भगवान और गोड़ा है, ये तीनों है। मैंने यहां पर अगर हम यहां पर बालाजी को लेते हैं तो फिर क्रेडिट का इशू आ जाएगा, भगवान पे तो और ज्यादा आ जाएगा। मैंने यहां पर मनोज गोड़ा को लिया है। अब साढ़े ग्यारह क्रेडिट बचते हैं जिसमें हमारे पास शिवांश ठाकुर आ जाते हैं। आप क्रेडिट मेंटेन करके अगर आप यहां पर शिवांश की जगह शिंदे को ले सकते हैं अगर आप क्रेडिट मेंटेन कर पाओ। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन स्टार्टिंग सेवन। तो टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाना जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और मैं कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन मैंने मनिंदर को ही किया है, बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। वाइस कैप्टन जो है आप यहाँ पर गिरीश मारुति या गुमान सिंह या आशीष के साथ जा सकते हैं। मैंने यहाँ पर गुमान सिंह को वाइस कैप्टन किया है, यहाँ पर गिरीश अर्नेक भी अच्छे ऑप्शन है। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो टीम्स क्रिएट करी है। टीम नंबर वन बंगाल के फेवर में जो मैंने की है उसमें हमने पांच दो का कॉम्बिनेशन चलाया है। Girish Arnaik vice captain, captain हमने मनिंदर सिंह को किया है और यहां पर मोहित खलेर और गुमान सिंह लिए हैं दूसरी तरफ से। टीम टू अगेन जो है सेम कैप्टन वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन, कैप्टन जो है हमने मनिंदर को किया है, वाइस कैप्टन गिरीश अर्नेक को किया है और यहां पर भी पांच दो का ही कॉम्बिनेशन हमने चलाया है। टीम थ्री की बात करते हैं, अगर मुंबई मैच विन करती है तो क्या होता है। सो उस केस में हमने गुमान को कैप्टन किया है और आशीष को वाइस कैप्टन किया हुआ है और यहां से बंगाल की तरफ से हमने मनिंदर सिंह और मनोज गोड़ा को ही रखा हुआ है। एक लास्ट टीम और बनाई है अगेन मुंबई के फेवर में, जिसमें हमने रिंकू को कैप्टन करके यहां पर गुमान सिंह को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है और यहां पर मनिंदर को लिया है और बालाजी डी को लिया हुआ है बंगाल की तरफ से। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है। अगर देखा जाए तो भाई बंगाल जो है वो काफी अच्छी टीम नजर आ रही है, क्योंकि डिफेंस में भी सबसे तगड़ा डिफेंडर जो है गिरीश अर्नेक है, यहाँ पर रेड में जो है मनिंदर बहुत तगड़ी रेड कर रहे हैं। बट मुझे फिर भी ऐसा कहीं ना कहीं लग रहा है कि मुंबई आज अच्छा कर सकती है। आप भी कमेंट करके जरूर बताइएगा आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है मैच। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। See you guys in my next video.